जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel onlinejobhelp में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके 6 जुलाई का जो रिव्यू है इंडियन एयरफोर्स का, बेलगावी में जो आपकी रिपोर्टिंग चल रही है ज्वाइनिंग, ठीक है, तो उसका रिव्यू हम करने वाले हैं 6 जुलाई का। जो भी अपडेट है वो आपके साथ ए टू जेड इन्फॉर्मेशन है वो शेयर की जाएगी। तो गाइज आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपकी जितने भी डाउट है वो सारे डाउट इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करेंगे अपने। तो गाइज इनका जो है कल हो चुका है कंप्लीट मेडिकल वगैरह सारा प्रोसेस हो चुका है और इनको स्क्वाड्रन भी अलॉटमेंट हो चुकी है। जैसे गाइज पहले दिन थोड़ा सा लेट हुआ था, लेकिन अभी क्या प्रोसेस हो रहा है, एक ही दिन में सारा सारा का सारा जितना प्रोसेस है वो आपसे कंप्लीट करवा के लास्ट नाइट तक आपको आपकी स्क्वाड्रन मिल जाती है। सब कुछ आपको रहने वगैरह की सारी उत्तम व्यवस्था वहाँ पे है, तो आपको दिक्कत कुछ भी नहीं होगी रहने में, आपको डरने की बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, तो सबसे पहले मैंने पूछा था गाइज ये फ्री हो गए, तब उनसे मैंने कॉल किया, क्योंकि नाइट को क्या होता है गाइज, नाइट तक लेट तक जो होता है प्रोसेस होता रहता है। तो हमने इनको फ्री होने के बाद में कहा कि आप जैसे आपको फ्री हो तब आप रिव्यू शेयर कर देना। तो जो भी कैंडिडेट शेयर करना चाहिए अपना रिव्यू, तो डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया के लिंक है, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और रिव्यू अपना शेयर कर सकते हैं। ओरिजिनल डाटा शेयर करेंगे इस, ताकि आगे आने वाले सभी कैंडिडेट्स को इसके बारे में दिक्कत ना आए और कोई भी तरीके की प्रॉब्लम ना आए। ओके, तो सबसे पहले ये इन्होंने जब मैंने इनको मैसेज किया था तो गाइस चिकन पॉक्स वाली टीम आ गई थी और इनको टीकाकरण हो रहा था वहाँ पे। ओके, तो वहाँ पे इंजेक्शन लगते हैं दो तीन प्रकार के, वो ज़्यादा इंजेक्शन नहीं लगते हैं, टेंशन मत लीजिए, क्योंकि ट्रेनिंग टाइम में अदर किसी भी प्रकार की हो बीमारी ना हो। ओके, इन्होंने गाइस शेयर किया है, सर सुबह रेलवे स्टेशन पर एटीएस लाया गया हमको, ठीक है, सुबह रेलवे स्टेशन से एटीएस पर लाया गया हमको। तो गाइज आप सभी को पता है कि आपका रेलवे स्टेशन पे जो नॉर्मली प्रोसेस होता है वो वहाँ पे होता ही है, उसके बाद में बस के माध्यम से आपको वहाँ पे ले जाया जाता है एटीएस। ओके, तो यहाँ से फिर एटीएस में एक जगह बिठाकर टेम्परेरी आई कार्ड भी बना दिया गया, फिर वहाँ से ट्रक में ट्रेनिंग ग्राउंड सा होता है वहाँ लेकर गए। तो गाइज जो परेड ग्राउंड है वहाँ पे लेके गए। देखिए सबसे पहले गाइज आपको एटीएस में ले जाकर वहाँ पे आपको टेम्परेरी रूप से बिठा दिया गया और जो आपका कार्ड था I card वो बना दिया गया था, ठीक है, टेम्परेरी। उसके बाद में जो गाइज आपका ग्राउंड था उस ग्राउंड में आपको वहाँ पे बैठा दिया गया। Then उसके बाद में दसवीं बारहवीं की मार्कशीट है उनकी फोटोकॉपीज के सेट लिए गए, ठीक है, टेंथ और ट्वेल्थ की जो मार्कशीट थी उसकी जो फोटोकॉपी की सेट है वगैरह डॉक्यूमेंट हुआ था। फिर ब्रेकफास्ट भी दिया, मेडिकल भी किया गया था, ठीक है, तो मेडिकल वगैरह हो गया था, जो कि हर एक एएससी का अलग अलग हो रहा था। तो मैंने गाइज ये इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी टाइम पहले दे दी थी कि आपका जो वहाँ पे मेडिकल होने वाला है वो एएससी वाइज, यानी आपका फेज टू हुआ था, मेडिकल हुआ था, उसी एएससी के वाइज आपके ग्रुप बन रहे हैं।
फिर गाइज आपके एएससी वाइज ग्रुप बनने के बाद में अलग अलग एयरमैन सिलेक्शन सेंटर के अकॉर्डिंग आपका मेडिकल हो रहा है। जितने स्टूडेंट आते हैं, जैसे भी जितने भी एएससी है या मिला देते हैं जो उनका रूल है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग वो हो रहा है। तो आपको डरने की इसमें भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। Then guys इन, इनका जो मेडिकल कैसा हुआ उसके बारे में हम यहाँ पे जानते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है हमारे मेडिकल में प्राइवेट पार्ट चेकअप किया गया, ठीक है, जो कि सेम था मेडिकल के टाइम। और फिर डॉक्टर ने दूरबीन से ईयर चेक किए और नोज हैंडबैंड भी चेक किया गया था। अब गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं मेडिकल के दौरान आपके प्राइवेट पार्ट चेक किए जा रहे हैं। लगभग मोस्टली अभी तक जितने कैंडिडेट्स मिले हैं, जितने रिव्यू हमने किए हैं, उन सभी कैंडिडेट्स के क्या हो रहे हैं, प्राइवेट पार्ट सभी कैंडिडेट्स के चेक हो रहे हैं। और इसके बाद में गाइज क्या है कि आपका जो मेडिकल सेम मेडिकल हो रहा है, जो मेन मेडिकल हुआ था उसी तरीके से, मतलब हर नहीं हो रहा है इसके अंदर, ये बता देना चाहता हूँ, ठीक है। तो क्योंकि टीम भी वही रहती है वहाँ पे चेक करने वाली। तो फिर डॉक्टर ने दूरबीन से जो आपका ईयर, यानी ईयर के अंदर वैक्स नहीं होना चाहिए, कान का पर्दा वगैरह फटा नहीं होनी चाहिए, या कोई सफ़ेद जो आपका धब्बा वगैरह होता है वो भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके के कोई इश्यू नहीं होने चाहिए। और जो कैंडिडेट्स अभी जाने वाले हैं तो अभी कम से कम वन मंथ पहले पहले अपना ईयर वैक्स करवाएं, इससे पहले ईयर वैक्स ना करवाएं, कोई दिक्कत नहीं, वहाँ पर भी ये पॉइंट सही हो जाएगा। यदि आप यहाँ पे करवाते हैं और किसी डॉक्टर की थोड़ी बहुत कमी की वजह से जल्दबाजी में इधर उधर से हो गया तो आप, आपका ज़िंदगी का सवाल है, और उसके अंदर क्या है कि छेद अभी हो सकता है, और या फिर इधर कोई जो अंदर की हड्डियाँ होती है बारीकी होती है उसकी वजह से उसमें चोट भी आ सकती है, तो खून वगैरह भी आ जाता है, तो इससे आपको बच के रहना है। फिर गाइज आपका नोज के अंदर डीएनएस वगैरह नहीं हुआ है, नॉर्मली चेक किया गया है, हैंड बैंड भी चेक किया गया है, टॉर्च से चेक किया गया है, ठीक है। दूरबीन से टेंशन मत लीजिए, जो दूरबीन होता है उसे चेक किया जाता है नॉर्मली, तो आप टेंशन इसमें बिल्कुल भी मत लीजिए। नेक्स्ट इन्होंने लिखा है सर हमारा हाइट वेट चेक नहीं किया गया। तो देखो गाइज इनका जो हाइट वेट है वो बिल्कुल भी चेक नहीं हुआ, फिर एक्सरसाइज कराई गई थी थोड़ी, ओके, तो थोड़ी बहुत तो इन्होंने मैंने आपको बता रखा है गाइज जो एक्सरसाइज में क्या होता है, नॉर्मली आपका लॉन्ग जंप हो जाता है और आपका पुशअप हो जाता है और सीटअप हो जाता है, ठीक है, थोड़ा बहुत रनिंग वगैरह भी करवा लेते हैं, तो पुशअप वगैरह ये नॉर्मली एक्सरसाइज होती है, तो आपको इसमें टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो गाइज वो इसलिए चेक करते हैं ताकि किसी कैंडिडेट को कोई इंजरी यानी कोई चोट वगैरह ना लगी हो और कोई इश्यू ना हो, ताकि इनको पता चल सके यदि स्टूडेंट्स की कोई दिक्कत आ रही है तो उन पर आप वो फोकस कर सकें और उसके अकॉर्डिंग वो उनको थोड़ा बहुत चेक, जैसे किसी कैंडिडेट्स की प्रॉब्लम आ रही है इस एक्सरसाइज में तो उनको पता चलेगा कि इसकी क्यों दिक्कत आ रही है, तो थोड़ी सी गहराई से चेक हो सकती है, ओके, मेडिकल के दौरान। नेक्स्ट है गाइज, फिर हमें वापस फॉर्म दिए गए जो कि बहुत ज़्यादा थे। तो गाइज जो पेज होते हैं उनकी संख्या की बात करें तो कम से कम सौ सौ के आसपास जो पेज होते हैं जो कि बहुत काफ़ी ज़्यादा होते हैं वो आपसे फिलअप करवाए जाते हैं। तो उनमें एयरफोर्स जो एक्ट होते हैं, एयरफोर्स के क्या क्या नियम आप ज्वाइन कर रहे हैं, तो यदि इसमें ऐसा हो जाएगा तो बहुत सारे रूल होते हैं जो कि आपके बेसिक टू एडवांस सारे सारे के सारे जितने भी रूल होते हैं वो उसके अंदर लिखे होते हैं। नेक्स्ट गाइज इन्होंने लिखा है कि पी फाइव फॉर्म बेस पर एक वाइट फॉर्म भी था, ठीक है। और पी फाइव फॉर्म जिन कैंडिडेट्स ने गलत कर दिया था उनको कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपको पहले भी बोला था इस बार एक फॉर्मेलिटी आपसे करवाई जा रही है इस बार डायरेक्ट ट्रेनिंग सेंटर के लिए, और जहाँ पर आप जाओगे तो वहाँ पे भी आपको दोबारा से फिलअप करवाया जाएगा, उसके अंदर आपको गलती नहीं करना है। यदि कोई समझ में नहीं आता है फॉर्म में तो वहाँ पर आप ऑफिसर से या जो भी वो अधिकारी लोग होते हैं उनसे आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है गाइज पुलिस वेरिफिकेशन का भी फॉर्म भरवाया था, ठीक है, और जो कि अभी पुलिस स्टेशन पर वेरिफिकेशन के लिए भेज दिया है। देखो guys Indian air force police verification खुद ही करती है, तो मैंने आपको पहले काफ़ी टाइम पहले बताया हुआ है आपको। तो इंडियन AIRFORCE आपके नज़दीकी थाने में वो जो नोटिस है वो ऑनलाइन भेज देगी और उसके अकॉर्डिंग जो है या आपके पोस्ट ऑफिस से भेजती होगी, तो वहाँ पर आपका पुलिस वेरिफिकेशन होगा। तो उसके बाद में जिस भी कैंडिडेट्स के कोई ऐसी कोई प्रॉब्लम है जैसे कि जिस पे केस हुआ हो या जैसे आपराधिक मामले में वो लीन है तो उसका वहाँ पे डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, ठीक है। और यदि आप सही हैं तो कोई दिक्कत नहीं है आपको इस चीज़ से। तो आपकी जो नज़दीकी आपका जो पुलिस थाना है वहाँ पे ये आपका आने वाला है, वहाँ से पुलिस वेरिफिकेशन आपकी होगी। और भी बहुत सारे फॉर्म थे। At last home ticket refund का फॉर्म भी भरवाया था। लास्ट में गाइज आपका जो है जो रिफंड का जो आपने टिकट टिकट की फोटोकॉपी उसके अंदर लगा देते हैं, टिकट रिफंड फॉर्म था वो आपसे फिलअप करवाया गया था। फिर विंग कमांडर सर ने सबको मोटिवेशन किया, सबको मोटिवेट किया, ठीक है। विंग कमांडर सर थे, उन्होंने मोटिवेशन दिया सब कैंडिडेट्स को। फिर हमें ट्रक से वापस लाया गया और फिर बीटीआई, ठीक है, जो आपका बेसिक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है वहाँ पे लाया गया और वहाँ ले जाकर हम सबको स्क्वाड्रन अलॉटमेंट कर दिए गए, ठीक है। तो गाइज आपका क्या होता है, सेम डे को ही आपको अब स्क्वाड्रन मिल जाता है। फर्स्ट डे को दो दिन लग रहे थे बट अभी ऐसा नहीं है और अभी फोर्टीन डेज के लिए क्वारंटाइन में रख दिया है और मोबाइल भी अलाउ है, कोई टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। Thank you, जय हिंद। और गाइज अभी मैंने बहुत सारे सवाल पूछे हैं तो जिनके भी इन्होंने दिए हैं रिप्लाई वो मैं आपको यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। जो स्क्वाड्रन मिली है वो मजूमदार, ठीक है, मजमूदार या जो भी मज, मजूमदार जो भी गाइस इसका नाम है तो वो स्क्वाड्रन मिली है। टोटल फिट और अनफिट कैंडिडेट्स का मैंने इसके बारे में जानकारी चाहिए राहुल से, तो उन्होंने शेयर किया। हमारे बेंच में तो एक था ईयरवैक्स का जो कि वहीं पर निकाल कर फिट कर दिया था और कोई अनफिट नहीं था। दूसरे बेंच में दो बच्चे का जिनको सस्पेंस था प्राइवेट पार्ट में, बहुत सारे डॉक्टर चेक कर रहे थे वहाँ पे, ठीक है, बहुत सारे डॉक्टर वहाँ पे चेक कर रहे थे, फिर पता नहीं उनका क्या हो रहा था, ठीक है। तो मैंने और भी बहुत सारी जानकारी पूछी है और डे में क्या क्या प्रोसेस होता है, खास नई सर्विस नंबर दे दिए गए हैं, उनके हिसाब से रोल काउंट होती है, ठीक है। बाकी मास्क है, डेली वो आपकी गाइस काउंटिंग होती है वहाँ पे और ये सारे प्रोसेस जो लिखे हुए हैं आप देख सकते हैं, यही आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ ओरिजिनल डाटा है, ठीक है। मास्क वगैरह दे दिए गए हैं, कंबल दे दिए गए हैं, बेडशीट है, वो सारे जितने भी ज़रूरी जो डाटा होती है, जो भी सामान होता है, वो सारी सुविधाएं आपको प्रोवाइड करवा दी गई है। और इसके बाद में फोर्टीन डेज़ का रेस्ट चल रहा है बिल्कुल। और एएससी इनका जो वन था, जो कैंडिडेट्स जानना चाहेंगे कि एएससी क्या था, ठीक है, तो क्योंकि एएससी वाइज मेडिकल हो रहा है तो उनका जिनका भी एएससी है तो वो भी रोल करता है क्या एएससी कौन सा है। बेस्ट एएससी है एएससी वन, ओके, अम्बाला।
Ambala cantt, because Ambala cantt के विंग कमांडर खुद यहाँ आए थे वहाँ पर, मुझे लग रहा है कि उनका थोड़ा सपोर्ट था तभी सभी बच्चों को अम्बाला का कोई भी आउट नहीं हुआ है। तो ये गाइज आप देख सकते हैं, हाँ थोड़ा पॉजिटिव रहता है यदि वहाँ पे सर होते हैं तो वो भी उनका एक प्रोफेशनल रोल होता है वहाँ पे। तो ये गाइस देख सकते हैं। और टोटल मैंने एक कैंडिडेट से बात भी की थोड़ी बहुत, तो उन्होंने शेयर किया था फेसबुक के माध्यम से। लगभग उन्होंने कहा था कि 250 के अराउंडिंग ही कैंडिडेट्स की रिपोर्टिंग होती है डेली, और उनमें से पाँच की, पाँच जुलाई की बताता हूँ आपको मैं डाटा गाइस। पाँच जुलाई को उन्होंने बोला था कि दो सौ उनचालीस थे शायद टोटली फिट हो गए थे उसके अंदर, और इसके बाद में थे गाइस कि तीन चार कैंडिडेट्स हैं उनको अनफिट किया गया, यानी आपका तीन चार कैंडिडेट को परमानेंटली नहीं है, उनको एक बार रीमेडिकल पॉइंट मिला, दोबारा से उनको चेकअप करवाना होगा। तो बात करते हैं गाइस छह जुलाई की, तो जुलाई की बात करते हैं गाइस, तो छह जुलाई की एक कैंडिडेट्स ने शेयर किया था, उसमें से ढाई सौ में से मोस्टली दो सौ तिरालीस थे, इतने कैंडिडेट्स थे, ठीक है, दो सौ तिरालीस या दो सौ चौवालीस कैंडिडेट्स वहाँ पे प्रेजेंट थे, उनमें से तीन चार कैंडिडेट्स को शायद उनको पॉइंट मिला है। कन्फर्म नहीं है डाटा, क्योंकि because सारा डाटा पता नहीं चल पाता गाइस कि जो अलग अलग ग्रुप में डिवाइड कर देते हैं तो संपूर्ण डाटा नहीं मिल पाता है, ठीक है। सर ये आइडिया नहीं है, शायद कोई एब्सेंट तो नहीं था, इस बारे में कंफर्म पता नहीं है, इन्होंने शेयर कर दिया साफ साफ, जो रियल जो रियल बात है वही शेयर करनी चाहिए दोस्तों, ठीक है, ताकि आप कंफ्यूजन ना हो। सर कोई लेट नहीं होता इसलिए मुझे पता नहीं है, ये लेट नहीं हुए थे तो इनको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, जो कैंडिडेट्स लेट हो जाएंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं है, थोड़ा बहुत चल जाएगा, ठीक है वहाँ पे। और इसके बाद में बहुत सारे जो भी इन्होंने शेयर किया, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद जो अपना रिव्यू कीमती समय निकाल कर आप तक पहुँचाने की कोशिश की। तो गाइज आपको मेडिकल में टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, एक से एक बढ़कर रिव्यू आपने दिए हैं, सभी कैंडिडेट्स का दिल से मैं आभारी हूँ और आप सबने अपना प्यार दिया है। तो गाइज वीडियो जैसा भी लगा होगा आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, अपना मेडिकल का ध्यान रखें। और दिक्कत क्या, दिक्कत कहाँ पर आएगी मेडिकल में, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। यदि आपके कहीं पर चोट लगी है, ठीक है, चोट लग जाती है ना गाइस, जैसे आपका कहीं से फ्रैक्चर हो जाता है या कहीं हड्डी क्रैक हो जाती है या कहीं से आप फिसल गए हैं, तो ऐसी नॉर्मली चोट है वो तो चल जाएगी, बट आपका हार्ड चोट नहीं होना चाहिए, जैसे एक्सीडेंट वगैरह का कोई कहीं से हो गया या ऑपरेशन वगैरह, तो इन चीज़ों का आपका ध्यान रखना है, वो आपका बारीकी से चेक हो सकता है यदि आप पे गौर किया जाए तो, ठीक है। तो इस बात में ध्यान रखना है, मेडिकल ज़्यादा वैसे हार्ड नहीं हो रहा है, नॉर्मली हो रहा है, और सभी कैंडिडेट्स का मेडिकल सेम नहीं हो रहा है, ये बात ध्यान में रखें आप। जैसे एएससी वाइज ग्रुप बना रहे हैं तो एएससी वाइज पे उन सभी कैंडिडेट्स का सेम होता है एक ग्रुप का तो, लेकिन सेकंड ग्रुप का पता नहीं कैसा होगा या कैसा नहीं होगा, तो इस, इस बात में आप कंफ्यूजन ना रहे, मैं आपको बार बार इसके बारे में अपडेट कर रहा हूँ। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स इस बात में कंफ्यूजन है कि सर उस बेंच का तो ऐसा हो रहा है।
और गाइज आप अपना रिव्यू शेयर करना चाहें तो रिव्यू शेयर कर सकते हैं, आपको सोशल मीडियाज़ के लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिए गए हैं, यहाँ से भी आप शेयर कर सकते हैं।
सभी कैंडिडेट का मेडिकल है वो ग्रुप वाइज हो रहा है, तो सभी का अलग अलग प्रोसेस हो रहा है, तो टेंशन नहीं लेने की आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जब आप वहाँ पे जाओगे आपका कौन सा ग्रुप बनेगा उस आ, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि किस तरीके से आपका मेडिकल होने वाला है। आप डॉक्यूमेंट में किसी तरीके की गलती ना करें और आप सही समय पर वहाँ पे पहुँच जाएं और यही आपसे उम्मीद है। आपका दिन शुभ हो और आपकी यात्रा मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय। जैसा भी आपको अपडेट लगा, आप गाइज अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, यदि नहीं लगा तो डिसलाइक कर सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। और गाइज चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको अपडेट सही समय पर मिलता रहे। मिलूंगा एक और नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए सभी कैंडिडेट्स को टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय। आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत है या कोई भी प्रॉब्लम आपको आ रही है तो गाइज आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट आपकी सहायता की जाएगी।